आज की इस वीडियो में बात करेंगे Samsung M35 के बारे में। इस फ़ोन में आपको बहुत ज़्यादा नेटवर्क प्रॉब्लम देखने को मिलता है। इस वीडियो में मैं आपको सभी प्रॉब्लम्स भी बताऊंगा, इसी के साथ साथ उनका सॉल्यूशंस भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जब आप अपने फ़ोन को पॉकेट में रख के कहीं भी घूमते हो तो कई बार आपका दोस्त अगर आपको फ़ोन करने का ट्राई करता है तो उसे not reachable बता देता है, जबकि आपके फ़ोन में पूरा नेटवर्क होता है, फिर भी ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है। इसका अब तक कोई सॉल्यूशन नहीं मिला है। लेकिन कई बार क्या होता है, हमारे फ़ोन में नेटवर्क गायब हो जाता है, तो उस टाइम हम अपने फ़ोन को एयरप्लेन मोड करके ऑफ ऑन कर लेते हैं और उसके बाद वो ठीक हो जाता है। लेकिन कभी-कभार ठीक नहीं भी होता है तो हम अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर लेते हैं, जिससे वो प्रॉब्लम भी हमारा सॉल्व हो जाता है। और कई बार हमारा इंटरनेट का भी प्रॉब्लम आता है, जिससे फ़ोन स्विच ऑफ ऑन करने से ठीक होता है, एयरप्लेन मोड ऑन कर ऑफ करने से ठीक हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा स्पीड आने लगता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हम फास्ट स्पीड के चक्कर में अपने फ़ोन को फाइव जी ओनली में डाल देते हैं। उस टाइम हमारा फ़ोन में इंटरनेट तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट चलता है, लेकिन अगर हम उस टाइम किसी से फ़ोन पे बात कर रहे होंगे तो हमारा फ़ोन जो है ड्रॉप हो जाएगा। आप जितना बार भी फ़ोन करोगे आपका फ़ोन एक दो मिनट बाद ही ड्रॉप हो जाएगा, कभी-कभी तीस चालीस सेकेंड पे भी ड्रॉप हो जाता है। तो ये दिक्कत फाइव जी ओनली की वजह से होता है। तो अगर आप अपने फ़ोन को फाइव जी ओनली करके रखा है आपने, तो उसे आप five G, three G, two G सब कुछ ऑटो कर दो, जो नेटवर्क आएगा वही पकड़ेगा और आपका फ़ोन कॉल जो है बहुत कम ड्रॉप होगा, लेकिन आपको इंटरनेट का स्पीड थोड़ा कम मिलेगा। तो हाँ यार, आज के लिए बस इतना ही।